पुढ़ानपुर जिले की मालवीर पंचायत के घावटी फलिया में आजादी के इतने साल बाद भी आज तक सड़क नहीं बनी है बदादे की ग्रामीनों को प्रसूता या बिमार होने पर दूसरे साधनों से मरीजों को ले जाना परता है ऐसा ही मामला बुखार से पीडित एक मरीज का है जिसे दो ग्रामीन कपड़े की जोली में डाल कर धावटी फलिया से करीब पाच किलोमीटर दूर सड़क तक पहुचाये गया यहां से वे उसे इलाज के लिए जामठी गाव ले गए दिरसल बारिश के कारण सड़क पर कीचर जमा हो गया है वही ग्रामीनों ने इस पर नाराज की जताई है जानकारी के मताबिक पीड़त नवल सिंग को अस्पताल ले जाने के लिए साधन उपलब्द नहीं हो पाए वही खराब सड़क के कारण एंबुलेंस अंदर नहीं जा पा रही है वही जिले के अन्यादिवासी इलाकों में भी ऐसी स्थिती बनी हुई है इससे पहले धूलकोट अलाके में भी ऐसा ही मामला सामने आया था ग्रामीनों का कहना है कि यह कोई बात नहीं है जब यह कोई नई बात नहीं है जब घावती फल्या जब भी कोई गंभीर रूप से बिमार पड़ता है या गर्वती होती है जब किसी महिला को प्रसब पीडा होती है तो कपड़े की जोली से अस्पताल ले जाने का एक मातर सहारा बनता है कि परिषान है कि पानी बाऊस में बारिश की दिन में हम गारा इतना गारा होता है पानी गिर जाता तो महां रस्ता इतना जाने की सोचता भी नहीं है और मरेच बाइग आगर कभी रही दिलेवारी होती उसको भी हम लगड़े इसे बानते और दो अजमी आगे पिछ उठाके तो रस्ते की इतनी सम्मेश्या है हमारी कि भूस ही ज्यादा है और हम हर बार कारवाय कर रहे वाकुन कुछ रूड़का कुछ नीरा कारें हो नीरा पर भूस इस्ते दिखरा आज भी एक अजमी इतना लाते लाते पूरा सीरिय तो ज्यादा हो गया उसकी तब्यत बढ़ गई क्या दयादा है